नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का welcome, अभिनंदन है दोस्तों। टीटी परिवार, शिक्षकों के परिवार, jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर। दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट में बात करने वाले हैं पर्यावरण ईवीएस के NCERT के पैटर्न पर प्रैक्टिस सेट नंबर 15 की बात करेंगे। लाजवाब यहाँ पर 15 प्रश्न, ए, 15 नंबर सेट में यहाँ पर 20 महत्वपूर्ण लाजवाब क्वेश्चन करने वाले। जी हाँ, प्रैक्टिस सेट नंबर आपका यह 15 है। जैसे आपको पता है, अगर आप पहली बार विजिट करें सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक क्लास आपको नोटिफिकेशन नीचे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में यूट्यूब पर आपको मिलता रहेगा। हर एक क्लास, हर एक सेशन आपको मिलती रहेगी। तो क्या आप तैयार हैं इन 20 प्रश्नों को प्रैक्टिस सेट देने के लिए? क्या आप तैयार हैं इनका स्कोर आपको बताने के लिए कि आज के सेशन में, आज के प्रैक्टिस सेट में 20 में से आपका स्कोर क्या है? अपनी तैयारी चेक कीजिए, कमेंट कीजिए, फीडबैक कीजिएगा। पहला प्रश्न आइए जान लेते हैं, समझ लेते हैं कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? वायरस के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा, निमेटोड के द्वारा या प्रोटोजोआ के कारण होता है। जी हाँ, ये बहुत बार आपके टीटी एग्जाम में पूछा जाता है प्रश्न। हम ईवीएस की बात करते हैं, जिनका सपना है या 30 में से 28 प्लस स्कोर करना है, ठीक है, तो वीडियो को इंपॉर्टेंट है, लाइक शेयर करें, वीडियो को इन तक बने रहें। तो किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं दोस्तों बैक्टीरिया की बात कर रहे हैं। बैक्टीरिया द्वारा दूध खट्टा होता है, जिससे फिर दही बनता है, फिर दही से छाछ बनता है, और जब घी बनता है, जो कहते हैं ना घी, तो दही के बाद जब दूध जमता है तभी घी बनेगा, छाछ बनेगा। दूसरा प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण के कारण होता है? जी हाँ, ऐसा रोग प्यारे मित्रों जो आपके जीवाणुओं के संक्रमण के कारण होता हो। अब आप कमेंट करके क्या कहेंगे, क्या वह पेचिश है, दमा है, कुष्ठ है या ये सभी होंगे? आपका कमेंट, आपका फीडबैक, आपका ओपिनियन क्या कहता है आपको कमेंट बॉक्स में नीचे बताना है। जी हाँ, नीचे फटाफट कमेंट करना है कि ऐसा रोग जो जीवाणु संक्रमण के कारण होता है वह हमारा कौन सा रोग कहलाएगा। जी हाँ, संक्रमण के कारण फैलता हो तो देखिए जो कुष्ठ रोग है, ध्यान दीजिएगा, जो कुष्ठ रोग है ये किससे होता है? ये संक्रमण के कारण फैलता है। तीसरा प्रश्न आ चुका है। जी हाँ, 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों का यह प्रैक्टिस सेट है, 15वां प्रैक्टिस सेट है। इसके पिछले प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं तो वीडियो को कंटिन्यू देखें, सारी क्लासेज आपको मिलेगी फ्री ऑफ कॉस्ट। चैनल को विजिट कीजिए, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। ठीक है, environment, पर्यावरण, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आपको प्रैक्टिस का, वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ पे सारे प्रैक्टिस सेट आपको मिल जाएंगे, हर एक क्लास हर एक कंसेप्ट के प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। बात करेंगे सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? आपका कमेंट, आपका ओपिनियन क्या कहता है? कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, 24 आवर्स खुला हुआ है, जब भी नेट ऑन करेंगे, यूट्यूब ओपन करेंगे, कमेंट कर सकते हैं। सर्वप्रथम विषाणु की खोज की बात कर रहे हैं, इवानोव्स्की की बात कर रहे हैं, एडवर्ड जोनर, लीनियस स्मिथ की बात कर रहे हैं। आपका कमेंट क्या कहता है कि सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? तो एक ही जवाब आना चाहिए, इवानोव्स्की की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? इवानोव्स्की की बात कर रहे हैं। पहला option correct option right answer हो जाएगा।
अब आइए जान लेते हैं फोर्थ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है। बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है और प्यारा सा फीडबैक आप चाहेंगे कि चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था। जी हाँ, बहुत बार है दोस्तों, रिपीटेड प्रश्न है, काफ़ी बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि चेचक के लिए टीके का विकास मिलिस्टीन ने किया, एडवर्ड जेनर ने किया, लुई पाश्चर ने किया, या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट करेंगे। चेचक के टीके का विकास की बात कर रहे हैं, ये ध्यान दीजिएगा। जब भी विकास शब्द आए एडवर्ड जेनर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। पांचवा प्रश्न आ चुका है। I think सभी प्यारे मित्र वीडियो को एक बार दिल से अवश्य लाइक करें। जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, हर एक भाई बहन गृहिणी सभी का welcome, अभिनंदन है। टीटी परिवार, आपके परिवार, शिक्षकों के परिवार, Jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों, दूध से दही के रूप में जमाने का कारण क्या होता है? लैक्टो वेसिलिस होता है, माइक्रोबैक्टीरियम होता है, खमीर होता है, इनमें से कोई नहीं। आपका कमेंट क्या कहता है कि जब भी दूध से दही के रूप में जमने का जो रीजन है, वह कारण क्या होता है, वह सभी जानते हैं। हम बात कर रहे हैं लैक्टो, किसकी बात कर रहे हैं? लैक्टोबैसिलस की बात कर रहे हैं। जी हाँ, पहला ऑप्शन सही ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज कमेंट करके अपना जरूर बताइएगा 20 में से इस सेशन में, इस प्रैक्टिस सेट में क्या स्कोर है, क्या आपका स्कोर वाकई में 15 प्लस है, क्या आप जीनियस हैं, क्या आपकी तैयारी लाजवाब है। तो कौन स्वपोषी होगा? शैवाल, विषाणु, कवक, प्रोटोजोआ। हम स्वपोषी की बात कर रहे हैं। आपका कमेंट आ चुका है भैया, कमेंट कह रहा है कि हम शैवाल की बात करेंगे। जो स्वपोषी की बात करते हैं वो कौन सा ऑप्शन आएगा? वह आएगा दोस्तों आप लोगों का शैवाल की बात करेंगे। First option is the correct option is the selection वाला क्वेश्चन है, संभावित प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है। जी हाँ, टिक्का रोग किसमें होता है? ज्वार में, गन्ना में, चावल में, मूंगफली में। ठीक है, ये कृषि से संबंधित है। ठीक, कृषि से संबंधित एक टिक्का रोग होता है। अब ये टिक्का रोग किसमें होता है अब आप कमेंट करके बताएंगे। सभी जानते हैं, ना ही ज्वार में होता है, ना ही चावल में होता है, ना ही गन्ने में होता है। टिक्का रोग मूंगफली में होता है। किसमें होता है प्यारे मित्रों, कमेंट करेंगे। हम बात कर रहे हैं मूंगफली की बात कर रहे हैं, जो नमकीन में बहुत ही स्वाद मीठा होता है, तल लिया, तल कर भी खाया जाता है, भून कर भी खाया जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। अब बात करें भैया एच आई वी की बात कर रहे हैं। एच आई वी द्वारा होने वाला रोग कैंसर, क्षय रोग, आशक या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट करेंगे। देखिए, जब भी एच आई वी की बात की जाती है एड्स का नाम आता है, लेकिन यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न स्क्रीन पर दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? मलेरिया, ठीक है, यक्ष्मा, चेचक, पीलिया। अब देखिए समझने वाली बात है, विषाणु, कवक, ठीक है, इनका विषाणु, जीवाणु, कवक, इनका इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से टॉपिक क्या है, बहुत बार पूछा जाता है। तो विषाणु के कारण होने वाला रोगों की बात कर रहे हैं, सभी जानते हैं विषाणु की हम बात कर रहे हैं, जो कहते हैं ना छुआछूत से फैलता है, ठीक है, तो हम चेचक की बात कर रहे हैं।
अब बात कर रहे हैं किस शैवाल में आयोडीन प्राप्त होता है। ऐसा शैवाल का नाम बताइए जिसमें आपका आयोडीन प्राप्त होता हो। आयोडो, आडोगोनियम हो गया, यूलोथ्रिक्स हो गया आपका, एक्टोकार्पस हो गया, या हम बात कर रहे हैं लेमिनेरिया की बात कर रहे हैं। आपका कमेंट, आपका फीडबैक, आपका ओपिनियन क्या कहता है, आपकी तैयारी क्या कहती है। आपने जितना अभी तक साल दो साल से मेहनत करते आ रहे हैं, इस मेहनत का आपको नतीजा है कि 15 प्लस का आपको स्कोर करना है टॉप 20 क्वेश्चन में से। तो किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है, सभी कमेंट करेंगे। हम बात करें ऑप्शन नंबर डी की बात कर रहे हैं, लेमिनेरिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो लेमिनेरिया शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है। अगला प्रश्न दिया गया है कि हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है विषाणु के कारण, जीवाणु के कारण, ईस्ट के कारण या प्रोटोजोआ के कारण। आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है, सभी प्यार में कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, गृहिणी हर एक भाई बहन। जी हाँ, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। हम बात करें विषाणुओं से, जो हाइड्रोफोबिया रोग है ये किनसे उत्पन्न होता है, तो सभी जानते हैं हम किसकी बात कर रहे हैं, हम विषाणु की बात कर रहे हैं। पहला option correct option right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्यारा सा प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम्स नहीं होते हैं, विषाणु में, जीवाणु में, शैवाल में, लाइकेन में। हम बात करें किसमें, किस एंजाइम में नहीं होते हैं। जी हाँ, ऐसे बताइए किसमें एंजाइम ही नहीं होता है, विषाणु, जीवाणु, शैवाल, लाइकेन की बात कर रहे हैं। तो आपका कमेंट क्या कहता है, आपका फीडबैक कहता है कि एंजाइम किसमें नहीं होते। देखिए जीवाणु, शैवाल और लाइकेन, इन तीनों में क्या होता है, जीवाणु होते हैं, लेकिन विषाणु में आपका जीवाणु नहीं होते हैं। तो according to questions right option number first option हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्यारा सा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्यारा सा प्रश्न है, यानी सिलेक्शन वाला प्रश्न है, संभावित प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है कि कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं। हैजा कहते हैं, पेचिस, मम्स या हाइड्रोफोबिया कहते हैं। जी हाँ, अलग ऑप्शन ही आपको लगेगा, डी ऑप्शन की बात कर रहे हैं। जी हाँ, कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है वह कहलाता है हाइड्रोफोबिया की बात कर रहे हैं। जी हाँ, ऑप्शन नंबर अगला आ चुका है, ऑप्शन नंबर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर अगला आ चुका है कि सार्स की बात कर रहे हैं। सार्स अर्थात एस ए आर एस क्या है, आपका कमेंट क्या कहता है। हम बात करें एस ए आर एस क्या है, संचार प्रणाली है, विषाणु जनित रोग है, कवक जनित रोग है, या इनमें से कोई नहीं है। सभी कमेंट करेंगे। सार्स क्या है, आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है, सार्स क्या है, आपका कमेंट आ चुका है। कमेंट कहता है विषाणु जनित रोग ही सार्स कहलाता है।
तो सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। जो खसरा रोग है ये किस संक्रमण के कारण होता है? आपके जीवाणु संक्रमण के कारण होता है, माइकोप्लाज्मा की बात कर रहे हैं, विषाणु की बात कर रहे हैं, शैवाल की बात कर रहे हैं। चार बेहतरीन आपके ऑप्शन दिए गए हैं और चार ऑप्शनों में से आपका एक ऑप्शन सही होगा। वह आपका एक ऑप्शन कौन सा है वही आपको चूज करना है। अगर आपने ये चूज कर लिया तो आप वाकई में जीनियस हैं और आपकी जो तैयारी 30 में से 28 प्लस का जो सपना देखा है, 25 प्लस का जो सपना देखा है, क्योंकि हमारी जो तैयारी दोस्तों चल रही है आउट ऑफ 150 में से आपका मिनिमम जो है 125 प्लस का स्कोर करना और मैक्सिमम आप जितना मेहनत करेंगे, जितना आप तैयारी करेंगे उतना आपको मिलेगा। हम मिनिमम की बात कर रहे हैं, 120 प्लस का स्कोर आप, आप लोग क्रैक करेंगे। जी हाँ, टीटी एग्जाम क्रैक करेंगे, क्योंकि हर एक तैयारी, हर एक सेशन जो है NCERT के पैटर्न पर है, जो NCERT और आपका SCERT, ठीक है, दोनों पैटर्नों का कंबाइंड है। ज़्यादातर NCERT pattern, लेकिन SCERT का भी आपका 90% यहाँ पर मिल जाएगा, क्योंकि लगभग सेम है आपके पैटर्न। तो खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है, किसके कारण होता है? चार बेहतरीन ऑप्शन दिए गए हैं। तो सभी जानते हैं जब भी खसरा की बात करते हैं, खसरा का जब भी बात जिक्र होता है वह विषाणु जनित रोग कहलाता है। विषाणुओं के संक्रमण का कारण विषाणु कहलाता है। सोलहवां प्रश्न है, पंद्रह प्रश्न कर चुके हैं हम। यह जो प्रैक्टिस सेट है, ये जो सेशन है प्रैक्टिस सेट का, ठीक है, आपका पंद्रहवां प्रैक्टिस सेट है। पंद्रह प्रश्न कर चुके हैं और पाँच प्रश्न करेंगे, टोटल बीस प्रश्न करने जा रहे हैं। दोस्तों आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व कौन सा होता है? फफूंदी होता है, लाइकेन, जीवाणु, विषाणु। सभी कमेंट करेंगे नीचे, फटाफट कमेंट करें। पाँच सेकंड के लिए आपको वक्त दिया जाता है। घड़ी टिक टिक कर रही है, सेकंड बढ़ता जा रहा है, क्योंकि हमें आपको पता है एग्जाम में दस सेकंड जो है आपको, ठीक है, क्वेश्चन पढ़ने में लगेगा, दस सेकंड ऑप्शन को पढ़ने में लगेगा, छोटे ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, ज़्यादातर ईवीएस में छोटे ही ऑप्शन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको बीस सेकंड तो ये चले गए, फिर बीस सेकंड आप क्वेश्चन को सोचेंगे समझेंगे, चालीस सेकंड हो गया, फिर इसके बाद बचता है बीस सेकंड, इसके अंदर आपको क्या है ऑप्शन भी क्लिक करना है। तो आलू में मोजेक रोग का कारण क्या है, आपका कमेंट क्या कहता है, क्या वह फफूंद है, लाइकेन, जीवाणु, विषाणु? अगर आपका कमेंट विषाणु है तो बिल्कुल सही बात है, सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों जंतुओं में होने वाली फूट एंड माउथ रोग किसके कारण होता है? जी हाँ, फूट नहीं, यहाँ पे फूड होना चाहिए, क्या मिसप्रिंट हुआ है यहाँ पे, फूड एंड क्या हो जाएगा, माउथ। फूड एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? विषाणु के कारण, प्रोटोजोआ के कारण, जीवाणुओं के कारण या इन सभी के कारण उत्पन्न होता है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, जो जंतुओं में होने वाला फूड एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है, सभी जानते हैं। इसका सबसे ज़्यादा जो बेहतरीन कारण है वह विषाणु की बात कर रहे हैं।
अठारहवां प्रश्न आ चुका है। सभी प्यारे मित्र, देखिए प्यारे मित्रों, अगर आपको नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त करना है तो टेलीग्राम से जुड़ें, व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ें, लिंक आपको दे दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जितने भी अभी तक पीडीएफ फाइल अपलोड हुए हैं वो भी आप लोग डाउनलोड करके वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। राष्ट्रहित में टीटी परिवार है, शिक्षक का परिवार है, आपका परिवार है, शिक्षकों का परिवार है, भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का परिवार है। और यहाँ पे दोस्तों इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करें, इंस्टाग्राम पर भी आपको एमसीक्यू वगैरह मिल जाएगा। डायरेक्ट आप जायसवाल सर यानी मेरे से बात कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो। जो फर्स्ट कमेंट आता है मैं स्टोरी पोस्ट वहाँ पे कर भी देता हूँ। ठीक है, और फेसबुक पेज पर ज़रूर फॉलो करें हमारे, ठीक है, टीटी परिवार jaiswal coaching center को फेसबुक पेज पर भी अब आप लोग फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे नोट्स मटेरियल सब कुछ आपको मिल जाएगा। बात करेंगे प्रश्न की कि शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है। जी हाँ, जो शैवालों की कोशिका भित्ति होती है वह आपके क्यूटिन के बनी होती है, काइटिन की, आपकी सुबेरिन की या सेल्यूलोज की बनी होती है। सभी कमेंट करेंगे। शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है क्यूटीन, काइटिन, सुबेरिन या सेल्यूलोज की बात कर रहे हैं। आपका कमेंट कहता है सेल्यूलोज। जब आपका कमेंट सेल्यूलोज कहता है बिल्कुल सही कर रहा है। शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। और शैवालों की कोशिका भित्ति द्विस्तरीय होती है। आंतरिक स्तर सेलुलोज का बना होता है और बाह्य स्तर जो होता है मुख्य रूप से प्रो, प्रोटोपेक्टिन का बना होता है, जो जल में अघुलनशील होता है। उन्नीसवां प्रश्न आ चुका है कि केल्प प्राप्त होता है लाइकेन से, समुद्री शैवाल से, जलीय शैवाल से या शैवालों से प्राप्त होता है। सभी कमेंट करेंगे। जी हाँ, केल्प प्राप्त होता है। अब आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है, हर एक भाई बहन गृहिणी कहाँ पे कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हर एक सेशन, हर एक प्रैक्टिस सेट को यहाँ पे अंत तक देखिए। देखिए जो तो जो, जो लोग भी दस या पाँच प्रश्न देखते हैं, मैं ये नहीं कहता आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं, लेकिन क्वेश्चन जितना ज़्यादा अटेंड करेंगे आपको एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा। और कहते हैं सिलेक्शन मिलता है एक्सपीरियंस के साथ मिलता है। यही एक्सपीरियंस आपको राष्ट्रहित में शिक्षा का जो परिवार है, शिक्षक बनने जा रहे हैं, वहाँ पर आपका बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। तो माँ सरस्वती से अभिनंदना प्रार्थना है कि आपका जो सपना है जल्दी पूरा हो, और इसी तरह मेहनत और तैयारी सपोर्ट करते रहें। जी हाँ, तो केल्प किससे प्राप्त होता है? तो समुद्री शैवालों से केल्प प्राप्त होता है। अंतिम प्रश्न है इस सेशन का, इस प्रैक्टिस सेट का, कि लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? मांस के कारण, लाइकेन के कारण, शैवाल के कारण, जीवाणु के कारण। सभी कमेंट करेंगे। जी हाँ, पंद्रह मिनट में हमने बीस क्वेश्चन कंप्लीट करने जा रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको बीस मिनट में मिलेगा बीस क्वेश्चन करने के लिए, लेकिन हम यहाँ पर पंद्रह मिनट में ही कर रहे हैं।
ठीक है, ये आप लोगों की अपॉर्चुनिटी है, आप लोगों का एफर्ट है, बस इसी तरह सपोर्ट करते रहिए। तो लाल सागर का जो लाल रंग है वह किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो हम बात कर रहे हैं किसकी उपस्थिति के कारण होता है। अगर आपका जवाब जो है शैवाल है तो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जी हाँ, लाल समुद्र में क्या होता है? ट्राइकोडेस्मस एक नीला या हरा शैवाल की उपस्थिति के कारण होता है। यह विशिष्ट लाल रंग की उपस्थिति देता है। तो इस सेशन में, इस प्रैक्टिस सेट में 20 महत्वपूर्ण हमने क्वेश्चन किए। अब आपको बताना 20 में से क्या आपको स्कोर 15 प्लस है, क्या आप जीनियर हैं, जीनियस हैं, क्या आपके स्कोर ट्वेल्थ प्लस है, 12 प्लस है, क्या आप सुपर जीनियस है। अब आपका कमेंट, आपका फीडबैक तय करेगा। तो मैं जायसवाल सर यानी दोस्तों मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट सेशन में। बस दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, तैयारी जारी रखें, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। धन्यवाद सभी का।